आज हम जानने वाले कि हम अपने हिबिस्कस के प्लांट को कैसे हेल्दी करा सकते हैं और उसमें कैसे खूब सारे फ्लावर पा सकते हैं, वो आज हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे। और तो हिबिस्कस के प्लांट के अंदर एक मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, वो कि हर किसी को करनी पड़ती है। आज हम उसका भी सोल्यूशन जानेंगे। और अगर जो आप वीडियो के एंडिंग तक बने रहोगे तो आपको काफ़ी सारे बेनिफिट होने वाले हैं इस वीडियो से। अगर जो आपका हिबिस्कस प्लांट नहीं चल रहा है तो यहाँ पर देख सकते हो हिबिस्कस प्लांट की जो दो वैरायटी दिखाने वाला हूँ, ये फूल देख सकते हो और वो वाला फूल देख सकते हो। क्या इनमें फ़र्क है? ये छोटा रह गया और वो बड़ा रह गया, क्या ऐसा फ़र्क है? क्या ऐसी चीज़ डाले कि आपका फ्लावर छोटे से बड़ा हो सके, ऐसा क्या प्लांट में डाल सकते हैं, वो मैं वीडियो के एंडिंग में बताऊंगा आपको। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो ये बड़ा फ्लावर है, वो छोटा फ्लावर है। तो अपने प्लांट में कुछ ऐसी चीज़ डालोगे तो आपका प्लांट के फ्लावर भी काफ़ी अच्छे आएंगे। तो बात कर लेते हैं जो कि मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, जो कि कलियों के नीचे, हिबिस्कस प्लांट के नीचे, जो कि mealybugs के नाम से इनको कहते भी हैं, ये चिपचिपे टाइप के कीड़े होते हैं जो कि आपके प्लांट की ग्रोथ को रोक देते हैं। जब भी फूल आते हैं ये कलियों के नीचे आपको पक्का मिलेंगे, तो ये आपके प्लांट को बढ़ने नहीं देते हैं। और ये जो कलियां होती हैं, कलियां वहीं पे सूख जाती हैं, टूट जाती हैं। अक्सर ऐसा ही होता है, फूल खिल नहीं पाता है। तो इसको हटा कैसे सकते हैं? अगर जो आपके प्लांट में ये कम है तो आप उसे अपने हाथों से हटा देना, उसके बाद अपने हाथ धो लेना। आपको जहाँ जहाँ दिखे कम मात्रा में उसको हटा देना अपने हाथों से। अगर जो आपको लग रहा है कि कली के अंदर फूल खिलने वाला, तो कलियों को बिल्कुल भी मत तोड़ना, क्योंकि आपकी कली ख़राब हो सकती है। अगर जो आपको लगता है कि हाथ से हटा सकते हो तो हटा देना। अगर जो आपको ऐसे दिख रहा है जिसमें काफ़ी सारे हो, आप इसको नहीं हटा सकते, तो आपको नॉर्मली कुछ नहीं करना, नीचे से तोड़ के तोड़ देना, हटा देना। क्योंकि अगर जब इसे नहीं तोड़ोगे तो आपको पूरा प्लांट सूखना शुरू हो जाएगा और उसमें फ्लावरिंग भी नहीं होगी, तो आपको इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने को मिलेगा। तो इसे आप कहीं दूर जगह फेंकना। और ये आते कैसे मैं आपको पहले बताता हूँ। जो ये mealybugs हैं ये एक चींटियों से आते हैं, जो कि लाल चींटी होती है इसके अंदर, और इसी की मदद से काफ़ी ज़्यादा फैलते भी है ये mealybugs. जब ये एक आते हैं तो इसके साथ ना लाल चींटी भी होती है, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हो लाल चींटी भी है और साथ में mealybugs भी है। जब ये एक mealybugs आता है तो एक mealybugs के साथ चींटियाँ काफ़ी इसको फैला देती है अपने पैरों से। तो लाल चींटी काफ़ी ख़तरनाक है और दोनों ही काफ़ी ख़तरनाक है। तो मैं आपको सोल्यूशन भी बताऊँगा। तो इनको तोड़ के आपको ज़्यादा दिखे तो आप तोड़ के इसको कहीं दूर फेंक देना अपने प्लांट से। और जब आपको प्लांट को दिख रहा हो कि नहीं है कहीं पे भी ज़्यादा, तो आपको कुछ नहीं करना, आपको नीम ऑयल का यूज़ करना है। नीम ऑयल इनके लिए काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होता है, ये इनको मार देंगे। और साथ में आप हल्दी का यूज़ कर सकते हो, जहाँ पर चींटियाँ दिख रही हैं आप उसी जगह पर हल्दी डाल देना, वहाँ पर चींटी नहीं आएगी, तो आपका प्लांट काफ़ी सिक्योर हो जाएगा और इससे प्लांट काफ़ी हेल्दी रहेगा। तो नीम ऑयल आप हफ्ते में एक दिन यूज़ करना अपने प्लांट में, हफ्ते में 2 दिन भी यूज़ कर सकते हो अगर जो ज़्यादा मात्रा में इसमें वो mealybugs हैं। और लाइक कमेंट शेयर कर देना अगर जो आपको टिप अच्छी लगी। और अब बात कर लेते हैं सेकंड टिप के बारे में, जिसमें कि आपके प्लांट की डेंसिटी छोटी क्यों रह जाती है, वो मैं आपको बताता हूँ। अगर जो आपका प्लांट चाहे कितना ही बड़ा क्यों ना हो और उसमें फ्लावर छोटे हो रहे हैं, इसका रीज़न क्या होता है? अगर जो आपके प्लांट के अंदर न्यूट्रिशन की कमी है, चाहे वो आप उसमें गोबर की खाद को ऐड कर लो, वर्मिंग कंपोस्ट को ऐड कर लो, इन दोनों से प्लांट की जो न्यूट्रिशन की वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। और जो प्लांट की जो न्यूट्रिशन वैल्यू इंक्रीज होने से आपका प्लांट का फ्लावर भी काफ़ी अच्छा खिलेगा। और तो आप टाइम टू टाइम वाटरिंग तो करते ही होगे और मिट्टी को काफ़ी हल्का रखना, जिससे कि आपके प्लांट की जो मिट्टी रहेगी उसमें सॉइल इरोजन हो सके और उसमें काफ़ी अच्छे तत्व आ सके, जो कि हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। अगर जो आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर कर देना और साथ में प्लांट में ऐड कर लेना गोबर की खाद और वर्मिंग कंपोस्ट, और कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी और फॉलो कर लेना साथ में।